नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org Assalamualaikum नई सुभा Independent Living Program के Kitchen Hacks के साथ मैं हूँ नादिया हर मौसम में चाय का इस्तमाल हर घर में किया जाता है और इसलिए टी स्ट्रेनर यानी चाय की छलनी का इस्तमाल भी डेली बेसिस पे किया जा रहा होता है और जब इसकी सफाई की बात आए तो इसके लिए हम एक सिम्पल सा किचन हैक इस्तमाल कर सकते हैं ताके चाय की छलनी हमेशा बिल्कुल नई सी रहे इसके लिए हम घर में मौझूद सिम्पल से इंग्रीडियन्ट्स से इस्तमाल कर सकते हैं बेकिंग सोडा यानि मीठा सोडा 3-4 टेबल स्पून लें और इसके अंदर इतना पानी मिक्स करें कि एक थिक पेस्ट बन जाए अब इस पेस्ट को चाई की चलनी के अंदर और बाहिर अथी तरह से लगा दें और इसके बाद 5-10 मिनट के लिए किसी भी बोल में चाई की चलनी को रख दें तकरीबन 10 मिनट के बाद इस बोल में जिसमें आपने चाई की चलनी रखी है इसके अंदर white vinegar यानी सफैद सिर्का इतना शामिल करें कि चाय की छलनी इसके अंदर dip हो जाए सिर्का डालने के बाद आप इसे मजीद 5-10 मिनट के लिए छोड़ दे और 5-10 मिनट के बाद कोई भी पुराना ब्रश ले और चाय की छलनी को अंदर और बाहर से अच्छी तरह रब्ट करें और सबसे आखिर में साफ पानी से वाश कर लें और आप देखेंगे कि चाय की छलनी बिल्कुल नई हो चुकी है सो ये तो था आज का किचन हैक तिल नेक्स टाइम अल्ला निगे बान करें राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए